नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा पहला चैप्टर है कि ये multimeter है जो इसको रिपेयर कैसे करें, क्योंकि ज़्यादातर multimeter जितने भी रिपेयर का काम करते हैं लगभग उनसे ये ख़राब हो ही जाता है किसी कारण। तो आज इसी को चेक करते हैं। इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये ऑन तो हो रहा है, ऑन हो रहा है, बिल्कुल ऑन हो रहा है, लेकिन ये किसी भी पार्ट्स की वैल्यू शो नहीं कर रहा, ना ही इसमें बीप आ रही है। ये देखिए इसमें बीप भी नहीं आ रही। तो इसको खोल के इसको चेक करते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो खोलने के बाद अब मैं आपको चेक करवाता हूँ इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है जी। तो इसके अंदर दोस्तों इसकी ये जो सेंटर वाली ग्राउंड पिन है वो इसकी यहाँ से टूटी हुई है, ये आपको नज़र आ रही होगी। तो सबसे पहले इसको रिपेयर करते हैं और उसके बाद इसको चेक करते हैं। तो मैं इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ, उसके बाद इसको चेक करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो अब मैंने सर ये सभी इसकी जो पिन है ये लगा दी है, सोल्डरिंग कर दी है, लेकिन अभी ये बीप नहीं कर रहा है। तो इसी से हम चेक कर लेंगे, multimeter को ऑन करके बीप की रेंज में रखेंगे और उसके बाद देखते हैं नहीं आ रही बीप। तो ये सबसे पहले प्लस वाली पिन है जो बीप पे लगानी है आपने, मीन्स बीप आ रही है तो ये प्लस वाली जो प्रोब है हमारी ये ओके है। अब हमने क्या करना है कि इस प्रोब को इसके साथ अटैच करना है माइनस के साथ। तो जहाँ पर भी बीप आ रही है, लेकिन अगर मैं ये प्रोब निकाल लेता हूँ और इस प्रोब को फिर मैं क्या करता हूँ कि जहाँ पे ये रेड प्रोब लगी हुई है वहाँ पे इस प्रोब को मैं लगा के फिर चेक करता हूँ कि ये प्रोब सही है या नहीं है मेरी। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसको इस तरह यहाँ पे टच कर लेंगे और यहाँ पे चेक करेंगे बीप, मीन्स मेरी ये प्रोब ही ख़राब हो चुकी है, इस वजह से ये multimeter काम नहीं कर रहा है। बाकी जो इसकी प्रोब टूटी हुई थी वो मैंने लगा दी है। तो ये जो माइनस वाली प्रोब है मेरी ख़राब है और जो ये प्रोब है ये सही है। तो हमारा multimeter अब ओके हो गया जी, बीप आने लग गई है, जो हमारा multimeter ओके हो गया। ये पहले ही मेरा multimeter ख़राब हो चुका है। तो अगर आप एसी को या कम वो जो रेंज है इसकी वोल्टेज की, अगर आप बीप की रेंज में वोल्ट चेक कर लेते हैं तो आपकी ये जो रजिस्टर है आर उन्नीस और आर सत्रह जो रजिस्टर है ये ख़राब होती है। ये एस एम डी रजिस्टर होती है, लेकिन मैंने एस एम डी को कन्वर्ट करके जो कार्बन रजिस्टर होती है वो लगा दी है। तो ये टू पॉइंट टू किलो ओम की रजिस्टर थी वो मैंने यहाँ पे लगा दिया। तो ये वर्किंग ओके कर रहा है, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, बीप वगैरह सब आ रही ओके है। तो अब इसकी प्रोब का इंतज़ाम करते हैं, लगाने के बाद फिर इससे वर्किंग आगे शुरू करते हैं।
तो अब हम इस प्रोब को चेक करने का तरीका यही है कि जहाँ बेंड से ये ख़राब है या इस टिप से ये ख़राब हुई है, तो इसके लिए सिंपल सा एक तरीका है कि आप इस साइड एक कट लगा दीजिए किसी भी ये ब्लेड वगैरह से। तो मैं एक बार यहाँ पे कट लगा रहा हूँ इसके, और कट लगाने के बाद इसके अंदर जो वायर होती है वो हमने बाहर निकालनी है, थोड़ी सी बाहर निकाल लेते हैं और ताकि हमें ये बाहर मैंने निकाल ली। तो अब चेक करने का तरीका कि हम कैसे चेक करेंगे कि यहाँ से ख़राब है या नहीं है, तो इसको हम इसके अंदर लगा देते हैं और यहाँ पे चेक करते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि ये लगाने के बाद भी बीप शो नहीं हो रही, तो multimeter बीप शो नहीं कर रहा है। अगर मैंने इस पिन पे लगाई है, यहाँ पे ये देखिए तार पे लगाई है, तो बीप नहीं आ रही, मीन्स ये अडाप्टर कहाँ से ख़राब हुआ है, तो ये जो हमारा वायर है यहाँ से ख़राब हो गई है, जो मीटर की इनपुट होती है वहाँ से ख़राब है। तो एक बार फिर से ट्राई कर लेते हैं, शायद जैक ना लगाओ कई बार, तो फिर हम ट्राई करके देखते हैं, नहीं आ रही बीप, तो मीन्स कि आपकी जो नोब है यहाँ से ख़राब होगी। तो इसको रिपेयर करने के लिए सिंपल है कि यहाँ से आपको काटनी पड़ेगी इसको और यहाँ पे डायरेक्ट करनी पड़ेगी। तो इसको हम मैं यहाँ से काट देता हूँ और ये वायर जोड़ देता हूँ सीधी इस पिन के अंदर और इसको इंस्टॉल कर देते हैं अंदर, ठीक है जी। और इसको आपको परमानेंट कर देंगे अंदर और उसके बाद देखते हैं, ये देखिए जी हमारा multimeter अब स्टार्ट हो गया और हमने इसको रिपेयर कर लिया। ओके, multimeter बीप आ रही है। अब किसी भी डिवाइसेस की अगर हम चेक कर <clears throat> checking करते हैं तो हम देख लेते हैं ये चेक सही कर रहा है कि नहीं। बिल्कुल परफेक्ट तरीके से ये ओके वैल्यू दिखा रहा है जी। अब बिल्कुल हमारा multimeter परफेक्ट हो गया है। तो इस तरह आप multimeter को रिपेयर कर सकते हैं। तो ये थी हमारी छोटी सी एक वीडियो जिससे हम आप multimeter, क्योंकि डेली यूज़ होने वाला ये multimeter है, इसके अंदर ज़्यादातर ख़राब यही होता है क्योंकि इंटरफेस जो है यहाँ की जो है माइनस और प्लस का जो इंटरफेस करता है वो इसी दो रजिस्टर की वजह से होता है। अगर आप बीप की रेंज में कई बार क्या होता है कि नहीं पता लगता कि आप बीप की रेंज में होता है multimeter, और आप डीसी सप्लाई चेक कर लेते हैं जो 12 वोल्ट या 12 वोल्ट से ज़्यादा होती है, तो मोस्टली यही दो रजिस्टर ख़राब होती है, आर सत्रह और आर उन्नीस। आप यहाँ पे कार्बन रजिस्टर लगाइए, 2.2 किलो ओम की दोनों रजिस्टर ये लगा दीजिए तो आपका multimeter वर्किंग करने लग जाएगा। तो आज हमने इसको multimeter को काफ़ी दिन का पड़ा था ये, तो इसको रिपेयर कर लिया है। तो अगर इसके बारे में कुछ और पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं। धन्यवाद।